नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा non perfect square root. आपको Perfect Square Root निकालना आता होगा, जैसे 16 का square root आप जानते हैं 4 होता है, ठीक है, 25 का square root आप जानते हैं 5 होता है और 36 का square root 6 होता है। ये Perfect Square Root है, आप आसानी से पता कर सकते हो। लेकिन कोई ऐसी संख्या जैसे कि सात, सात हो या 8 हो, 10, 11, 12, कुछ भी जो Perfect Square Root जिसका नहीं होता है, लेकिन उनका square root आपको निकालना है और निकालना पड़ भी जाता है, ये बात आप जानते हैं। आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप ये बात बहुत अच्छे से जानते होंगे कि पर Non perfect square root निकालना आपको आना चाहिए। तो देखिएगा इसका square root क्या होगा हमें नहीं पता, तो इसको निकालने का सबसे सरल तरीका है कि इसके पास में कोई एक ऐसी संख्या देखिए जिसका Perfect Square Root होता है। तो 7 के पास में 9 ऐसी संख्या है जिसका Perfect Square Root होता है। तो 9 में से 7 बनाना है तो 9 में से आप 2 कर दोगे माइनस, तो 7 ही तो बन जाएगा। इस 7 को आप 9 माइनस 2 लिख सकते हैं। हमें क्या करना है, एक ऐसी संख्या लेनी है जिसका Perfect Square Root होता है, ठीक है। अब क्या करोगे, square root का साइन है, square root लगा दो। अब देखिएगा square root हम यहां पे लगा रहे हैं, 9 का square root आप जानते हैं कितना होता है, 9 का square root होता है 3, ठीक है, 9 का square root 3 होता है। माइनस का साइन है, माइनस ले लो। भाई मैंने 9 का square root कर लिया, 3 हो गया, माइनस का साइन है, माइनस 2 है तो 2 ले लूंगा। अब इसके बटे में हमेशा इसका 2 गुना आएगा जो कि 6 है, याद रख लेना, इसके बटे में इस संख्या का 2 गुना। चलिए अब इसको कटा लीजिए, दो एक कम दो, दो तिरिक का छह कट जाएगा, ठीक है। अब 3 कमल पे 3 से करूंगा 9, 9 में से कर दूंगा माइनस एक, तो कितना हो जाएगा आठ बट्टे तीन। अब 3 से इसे डिवाइड करो, 3 दूने का छह, दो बचेगा 20, दशमलव लग जाएगा 20, तीन छिक्के अठारह। तो इसका मतलब 2.6 ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। यानी कि रूट सेवन का जो square root आएगा वो कितना आएगा, 2.6 करके आएगा। पूरा वीडियो इसी के ऊपर है, कोई भी कंफ्यूजन है पूरा वीडियो देख लीजिए, आप आसानी से निकालना सीख जाओगे। अब देखते हैं आगे, अगला प्रश्न आपसे कहा गया है कि रूट दस का square root क्या होगा, रूट ग्यारह का क्या होगा, ये बताना है। तो मैंने आपको क्या बताया, इस 10 के पास में आप कोई ऐसी संख्या सोचिए जिसका Perfect Square Root होता है। तो 9 ले लूंगा मैं, 9 का Perfect Square Root होता है, और 10 बनाने के लिए क्या करेंगे, 9 में 1 जोड़ देंगे तो 10 बन जाएगा, और इसके ऊपर क्या करेंगे, square root ले लेंगे। अब 9 का square root आप जानते हैं 3 हो जाएगा, प्लस का साइन है तो प्लस ले लो, 1 है तो 1 ले लो, लेकिन इसके बटे में हमेशा इसका 2 गुना आएगा, मैं बता चुका हूं। यहाँ पे क्या आएगा, 6, इसका 2 गुना 6, ठीक है। अब तीन छिंग अठारह, अठारह में जोड़ देंगे 1 तो कितना हो जाएगा 19, 19 में क्या करना है, 6 से डिवाइड, चलिए कर दो, छह त्रिक का अठारह, एक बचेगा दशमलव लग जाएगा 10 हो जाएगा, छह एक कम छह, यानी कि 3.1 ये आपका सही जवाब हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल है, आपको 11 के पास में ऐसी संख्या लेनी है जिसका Perfect Square Root होता है, तो मैं फिर से 9 ले लूंगा, 11 के पास में 9 है, ठीक है।
अब ग्यारह बनाने के लिए नौ में आपको दो जोड़ना पड़ेगा, ग्यारह बन जाएगा। और फिर क्या करोगे आप, square root लगा दोगे। देखिएगा नौ का square root तीन होता है, प्लस का साइन है प्लस ले लो, दो दिया गया दो ले लो, और इसके बटे में हमेशा इस संख्या का दो गुना आएगा। ठीक है, दो एकम दो, दो त्रिक का छह, तीन त्रिक का नौ, नौ में जोड़ेंगे एक तो हो जाएगा दस, और बटे में कितना तीन, तीन से कटा दो, तीन त्रिक का नौ, एक बच्चे का नहीं जाएगा दशमलव लग जाएगा तो दस, तीन त्रिक का फिर से नौ, यानी कि तीन दशमलव तीन, ये लगभग में ही आंसर आता है, तो तीन दशमलव तीन ये आपका आंसर हो गया। अब बड़ी बड़ी संख्याओं का देख लेते हैं, आगे के क्वेश्चन में बड़ी बड़ी संख्याओं का भी देख लेते हैं। अगला प्रश्न है तेरह का square root बताना है। अब तेरह के पास में मुझे एक ऐसी संख्या लेनी है जिसका square root पूरा पूरा होता हो। ठीक है, जैसे कि तेरह के पास में सोलह भी है, तेरह के पास में सोलह है जिसका Perfect Square Root होता है। अगर सोलह में से आप तीन माइनस करेंगे तो तेरह बन जाएगा, सोलह माइनस तीन तेरह ही तो होता है, तो हमने बना लिया। चलिए अगर मैं सोलह का square root करूंगा तो चार, माइनस का साइन है तो माइनस ले लो, तीन दिया गया तीन ले लो, और इसके बटे में यहां पे जो संख्या थी इसकी दो गुनी आती है, तो इसकी दो गुनी आठ हो जाएगी। आठ चौक बत्तीस, बत्तीस में से माइनस करेंगे तीन तो कितना हो जाएगा उनतीस, और बटे में कितना है आठ। अब इसे कटाएंगे हम, आठ त्रिक का चौबीस कट जाएगा, पांच बचेगा तो जाएगा नहीं, दशमलव लग जाएगा पचास, आठ छह अड़तालीस, यानी कि तीन दशमलव छह आपका आंसर है। अब देखिए तेरह के पास में, इस तेरह के पास में एक नौ भी तो है, Perfect Square Root नौ भी है, तो देखिए नौ में आप कितना जोड़ेंगे, चार जोड़ेंगे तो तेरह बन जाएगा। ये मैंने एक तरीके से बता दिया, दूसरे तरीके से भी बता रहा हूं। ठीक है, इसका आपको square root निकालना है तो नौ का square root तीन हो जाएगा, प्लस का साइन है प्लस ले लो, चार दी जाएगा चार, और इस संख्या के बटे में यहाँ पे जो संख्या आएगी इसकी दो गुनी आएगी छह। ठीक है, छह त्रिक का अठारह, अठारह में जोड़ दो चार तो बाईस बट्टे छह। चलिए कटा दूंगा, छह त्रिक का अठारह, चार बचेगा चालीस, दशमलव जाएगा चालीस, छह छह छत्तीस, अभी भी आंसर वही आया तीन दशमलव छह, जो यहां आया वही यहां पे आया। तो आप चाहे इस संख्या से छोटी संख्या सोच लो, चाहे बड़ी संख्या सोच लो जिसका Perfect Square Root होता हो, चाहे छोटी ले लो चाहे बड़ी, आंसर सेम आएगा। चलिए अब देखते हैं आगे। अगला है थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, यानी कि बड़ी संख्या है, 87 का square root आपको बताना है। तो 87 के पास में आप देखोगे कि 81 ऐसी संख्या जिसका Perfect Square Root होता है, तो 81 में अगर आप 6 जोड़ोगे तो 87 ही हो जाएगा, और इसका square root का साइन लगा दो। 81 का square root कितना होता है 9, प्लस का साइन है प्लस ले लो, 6 दिया गया 6 ले लो, और इस संख्या के बटे में यहां जो संख्या आएगी वो इसकी दो गुनी आएगी, यानी कि 18 ले लो। ठीक है, अब इसे कटा लेंगे, छह कम छह, छह त्रिक अठारह, तीन नीम सत्ताईस, सत्ताईस में जोड़ दो एक तो ये हो जाएगा अट्ठाईस। ठीक है, यहां मैंने कटाया छह कम छह, छह त्रिक अठारह, अब तीन से इसको कटाऊं, तीन निम सत्ताईस, सत्ताईस में जोड़ दो एक तो ये हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है अट्ठाईस, और बटे में कितना है तीन। अब इसे कटाना भाई, तीन निम सत्ताईस कट जाएगा, एक बचेगा तो जाएगा नहीं, दस में लगेगा दस हो जाएगा, तीन त्रिक नौ, भाई नौ दशमलव तीन आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब आ गया, ठीक है। अब देखिए रूट सैंतालीस का हमको निकालना है इसका square root, तो रूट सैंतालीस के पास में आप देखोगे उनचास ऐसी संख्या है जिसका Perfect Square Root होता है। उनचास में से आप दो माइनस कर दोगे तो सैंतालीस बन जाएगा, और square root निकालना है तो square root का साइन लगा लो। देखिए उनचास का square root सात होता है, माइनस का साइन है तो माइनस ले लो, दो दिया गया दो ले लो, यहां पे क्या आएगा इस संख्या का डबल यानी कि चौदह, दो एक कम दो, दो सत्ते चौदह कट गया, सात सत्ते उनचास, उनचास में से माइनस कर देंगे एक तो ये हो जाएगा अड़तालीस, बटे में सात है, सात छंग बयालीस, छह बचेगा तो नहीं जाएगा, दस में लगेगा साठ, सात अट्ठे छप्पन, यानी कि छह दशमलव आठ आपके सवाल का यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो गया। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है रूट एक सौ चौदह का square root आपको पता करना है, तो इसके पास में आपको ऐसी संख्या देखनी है जिसका Perfect Square Root होता हो। एक सौ चौदह के पास में अगर मैं सौ ले लेता हूं तो सौ ऐसी संख्या है जिसका Perfect Square Root होता है, और सौ में अगर मैं जोड़ दूंगा चौदह तो एक सौ चौदह ही बन जाएगा। इसका हमें square root निकालना है। सौ का square root दस, प्लस का साइन है प्लस ले लो, चौदह दिया गया चौदह ले लो, और इसके बटे में इस संख्या का दो गुना आएगा जो कि बीस हो जाएगा। दो से कटेगा सात बार में, दो से कटेगा दस बार में, ठीक है। दस का गुना दस से करेंगे सौ, सौ में जोड़ देंगे सात तो ये हो जाएगा एक सौ सात, और बटे में ये दस आ गया। अब दस से इसमें जब डिवाइड देंगे तो एक संख्या बाद दस में लग जाएगा, यानी कि दस दशमलव सात। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। एक क्वेश्चन थोड़ा सा और बड़ी संख्या का है, अठारह सौ का square root बताना है। अठारह सौ को आप क्या लिख सकते हो, सोलह सौ प्लस दो सौ लिख सकते हो, क्योंकि सोलह सौ जो है चालीस का परफेक्ट स्क्वायर होता है, ठीक है। तो इसके ऊपर क्या करना आपको square root का साइन लगाना। अठारह सौ को आप क्या ले सकते हो, सोलह सौ प्लस दो सौ। अठारह सौ के पास में आपने जो संख्या मानी जिसका Perfect Square Root होता है वो सोलह सौ है। चलिए अब सोलह सौ का square root आप करोगे कितना हो जाएगा चालीस, प्लस की संख्या है प्लस ले लो, कितना है दो सौ है दो सौ ले लो। अब यहां पे क्या आएगा बटे में इसका दो गुना जो कि अस्सी है, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, यहां कटा लेते हैं, जीरो से कट जाएगा जीरो, कट गया, दो से कट जाएगा दस बार में, दो से कट जाएगा ये चार बार में, फिर से कटा लो, दो से ये कट जाएगा दो बार में और दो से ये कट जाएगा पांच बार में, ठीक है। अब देखो दो का गुना मैं चालीस से करूंगा तो अस्सी, अस्सी में जोड़ दूंगा पांच, ये हो जाएगा पिचासी, और बटे में कितना है दो है। चलो दो से कटा दो, दो चौको आठ, दो दूने का चार, एक बचेगा नहीं जाएगा, दो पंजे दस, बयालीस पॉइंट फाइव हो जाएगा। ये है आपके सवाल का सही जवाब। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है चौबीस सौ तिरपन का square root आपको निकालना है, क्या होगा? तो चौबीस सौ तिरपन के पास में आपको ऐसी संख्या लेनी है जिसका Perfect Square Root होता है। तो मैं ले लेता हूं पच्चीस सौ। भाई पच्चीस सौ Perfect Square Root होता है। पच्चीस सौ में से मुझे कितना माइनस करना पड़ेगा कि चौबीस सौ तिरपन हो जाए, सैंतालीस माइनस करना पड़ेगा। और इसका मैं वर्गमूल निकालना है तो वर्गमूल वाला साइन ले लो। पच्चीस सौ का square root मैं कर दूंगा जो कि पचास होता है, माइनस का साइन है माइनस ले लो, सैंतालीस दिया गया सैंतालीस ले लो, बटे में इसका दो गुना आ जाएगा जो कि सौ है। ठीक है, सौ गुना दो गुना आ गया जो कि सौ है। अब इसी को हम हल कर लेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो इसका गुना पहले मैं इससे कर देता हूं। ठीक है, तो इसका गुना वो पचास में से माइनस कर दूंगा इसको, ऐसा नहीं, इसका गुना इसमें करोगे फिर इसमें से माइनस करोगे इसको। चलिए सौ का गुना पचास से करूंगा तो ये पांच हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा भैया? पांच हजार। माइनस कर देना है फोर्टी सेवन को, पांच हजार में से फोर्टी सेवन माइनस कर दूंगा ये हो जाएगा चार हजार नौ सौ तिरपन, है ना। और बटे में कितना है सौ, यानी कि सौ से डिवाइड देना है। दो जीरो है तो दो संख्या बाद दशमलव लगा दूंगा, मतलब फोर नाइन पॉइंट फाइव थ्री, ये आपके सवाल का आंसर आ गया। अब यहां पे एक क्वेश्चन है जो मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्या आएगा। उम्मीद करता हूं कि Non perfect square root आप बहुत अच्छे से सीख चुके हैं, कोई भी समस्या आपको यहां नहीं होगी। ठीक है, सभी बच्चे कमेंट में इस प्रश्न का आंसर बताएंगे क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।